हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Aapki Apni Rasoi में। आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ holi special gujiya sweets की रेसिपी। ये gujiya खाने में जितना ज़्यादा टेस्टी है उतनी ही ज़्यादा ये क्रिस्पी बना हुआ है। मैं यहाँ पर आपको तोड़ करके दिखाती हूँ। यहाँ पे आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। ये gujiya बहुत ही क्रिस्पी, कुरकुरी एंड खस्ता बनी हुई है। तो इस रेसिपी को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर आपको एक बार और फिर से तोड़ करके दिखाती हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा क्रंची बने हुए हैं। फ्रेंड्स, इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। चलिए फिर बिना देरी के रेसिपी को फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। और प्लीज़ फ्रेंड, वीडियो को फुल वॉच करें और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें। इससे मेरी आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेंगी। तो चलिए फिर रेसिपी को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे gujiya बनाने के लिए सबसे पहले हमें उसका डो लगा करके तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने चार कटोरी मैदा लिया हुआ है। इसके बाद मैं यहाँ पे फोर टीस्पून घी ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पे घी जो है जमा हुआ नहीं लेना है, ना ही ज़्यादा पिघला हुआ, इस तरीके का घी लेना है। यहाँ पर मैंने डाल रखा है घी, यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद यहाँ पे घी की ज़रूरत और होगी तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे यहाँ पे थोड़े से घी की और ज़रूरत है, तो मैंने यहाँ पे फोर टीस्पून घी इसमें और ऐड किया है। इसके बाद हम इसको दोनों हाथों से अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आटा जो है अच्छे से बंध जा रहा है। तो यहाँ पर हमें इसी तरीके का यहाँ पे मोयन चाहिए आटे में। इसके बाद हम यहाँ पे नॉर्मल पानी से यहाँ पे आटा गूँथ करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटा का डो लगा कर तैयार कर लिया है। अब हम इसको ढक कर के रेस्ट पे रख देते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स को बाहर निकाल के रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले लिया हुआ है ढाई सौ ग्राम खोया। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया हुआ है एक कटोरी ग्रेट किया हुआ सूखा नारियल। और इसके बाद मैंने यहाँ पे एक कटोरी घी लिया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हैं घी जो है ज़्यादा मेल्टेड नहीं है, जमा हुआ भी नहीं है। इस तरीके का घी हमें यहाँ पे लेना है। इसके बाद मैंने यहाँ पे टू टीस्पून काजू लिया हुआ है। काजू को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है टू टीस्पून किशमिश और यहाँ पे मैंने लिया है एक कटोरी चीनी। ये लगभग चम्मच से पाँच से छः चम्मच है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे एक कटोरी सूजी लिया हुआ है बारीक वाला। इसके बाद मैंने यहाँ पे टू टीस्पून बादाम लिया हुआ है। बादाम को भी मैंने बारीक बारीक काट लिया है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है वो एक कटोरी डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर और यहाँ पे मैंने वन टीस्पून पिस्ता लिया हुआ, पिस्ता को भी बारीक काट लिया। इसके बाद मैंने यहाँ पे लिया दस से बारह इलायची और इसके बाद हम यहाँ पे एक ग्राइंडर जार लेंगे और चीनी को सबसे पहले हम यहाँ पे ग्राइंड कर लेंगे। चीनी के साथ ही हम यहाँ पे इलायची को भी डाल देंगे, इलायची भी साथ में ग्राइंड हो जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं चीनी जो है ग्राइंड हो चुकी है। अब हम इसको साइड में रखते हैं और चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें वन से टू टीस्पून घी इसमें ऐड करेंगे और घी इसमें ऐड करने के बाद हम यहाँ पे इसके बाद हम यहाँ पे बादाम ऐड कर देंगे और बादाम को पंद्रह से तीस सेकंड के लिए भुनने देंगे अच्छे से। और ये जब अच्छे से भुन जाए इसके बाद हम यहाँ पे कटे हुए काजू को भी ऐड करेंगे और काजू को भी हम यहाँ पे पंद्रह से तीस सेकंड के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। रोस्ट करने से इसमें जो है बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा और खुशबू इसकी बहुत अच्छी आएगी, खाने में भी काफ़ी ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगा। तो इसके बाद मैंने यहाँ पे पिस्ते को भी डाल दिया है और पिस्ते को भी हम यहाँ पे पंद्रह से तीस सेकंड के लिए इसको भी अच्छे से भून लेंगे। और जब ये तीनों चीज़ें अच्छे से भुन जाए इसके बाद हम यहाँ पे ग्रेट किया हुआ नारियल इसमें ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से भुनने देंगे पंद्रह से तीस सेकंड के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है। इसके बाद मैंने यहाँ पे डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर इसमें डाल दिया है और इसको भी हम यहाँ पे पंद्रह से बीस सेकंड के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे किशमिश को भी डाल देंगे और इसको भी दस सेकंड के लिए भून लेंगे अच्छे से। और जब ये सारी चीज़ें अच्छे से रोस्ट हो जाए तो इसको हम अलग बर्तन में निकाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इन सारी चीज़ों को अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम इसको दूसरे बर्तन में निकाल करके रख देंगे ठंडा होने के लिए। इसके बाद हम यहाँ पे सूजी को भी भून लेंगे। तो यहाँ पर हम फिर से वही कढ़ाई चढ़ाएंगे और इसमें टू टीस्पून घी ऐड करेंगे। और इसके बाद हम यहाँ पे सूजी ऐड कर लेंगे और सूजी को मीडियम फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको अच्छे से भून लेना है। सूजी को हमें कंटिन्यू चलाते रहना है वरना सूजी जो है एक साइड से जल जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी सूजी में कलर चेंज होने लगा है और इसमें से खुशबू भी अच्छी से आने लगी है। तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा इसको और भुनना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी सूजी जो है अच्छे से भुन चुकी है। अब हम यहाँ पे गैस को बंद करेंगे और सूजी को भी दूसरे बर्तन में निकाल लेंगे, ठंडे होने के लिए रख देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे फिर से वही पैन चढ़ाएंगे और इसमें मावा ऐड कर देंगे और इसको भी लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा मावा जो है अच्छे से मेल्ट होने लगा है और यहाँ पर मैंने प्योर मावे का यूज किया है। तो यहाँ पे इसको नहीं भूनते तभी भी चलता। अगर हम इसको थोड़ा सा भून देंगे तो हमारी gujiya जो है लंबे टाइम तक चलेगी, ख़राब नहीं होगी। तो यहाँ पर मैंने इसीलिए इसको अच्छे से भून लिया है।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसमें से घी रिलीज़ होने लगा है मावे में से। और यहाँ पर मैंने फ्लेम को बिल्कुल लो पे रखा हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इसमें से बहुत सारी घी रिलीज़ हो रही है तो यहाँ पर मैंने प्योर मावे का यूज़ किया है। यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं कितना सारा इसमें घी लगा हुआ है और इसमें से मैंने अलग से घी नहीं डाला है, ये सिर्फ मावे में का घी है। तो यहाँ पर हम गैस को बंद कर देंगे, हमारा मावा जो है अच्छे से भुन चुका है। इसको हम रख देते हैं ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी सूजी और जो ड्राई फ्रूट थे वो सब ठंडे हो चुके हैं। तो यहाँ पर हमारा मावा जो है वो भी ठंडा हो गया है। तो अब हम इसी मिश्रण में उसको भी निकाल लेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। आप यहाँ पे ड्राई फ्रूट अपने मनपसंद के अनुसार डाल सकते हैं, कम या ज़्यादा जितना भी जैसे आपका मन करे वैसे रख सकते हैं। और इसके बाद हम यहाँ पे जो चीनी ग्राइंड किए थे वो यहाँ पे डाल देंगे। मीठा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसा आप खाते हो उसके अनुसार। तो यहाँ पर हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी स्टफिंग बन करके रेडी हो चुकी है। मैंने इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है और फ्रेंड्स ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। इस रेसिपी को आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करें। इसके बाद हम यहाँ पे साइड में रखते हैं इसको और इसके बाद यहाँ पे आटे को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा आटा जो है अच्छे से सेट हो चुका है। इस, इसके बाद हम यहाँ पे आटे को एक बार फिर से नीड कर लेंगे जिससे कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए और ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा आटा जो है बिल्कुल परफेक्ट रेडी हो चुका है। तो इसके बाद हम यहाँ पे लोइयाँ बना करके तैयार कर लेंगे। तो इस आटे में से हम यहाँ पे एक छोटा सा पोर्शन लेंगे और उसको गोल गोल घुमा करके हथेली पे यहाँ पे हम लोई बना करके तैयार कर लेंगे। इसी तरीके से सारे लोइयाँ बना करके तैयार कर लेना है हमें। मैं यहाँ पर एक और बना करके दिखा देती हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारी लोइयाँ बना करके तैयार कर लिया है। इसके बाद हम चलते हैं इसको रोल करने की प्रोसेस में। तो यहाँ पर हम एक लोई उठाएँगे और इसमें हम सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको हम रोल कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसको अच्छे से रोल कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे एक लोई और और उठाएँगे और उसमें सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसको भी हमें अच्छे से रोल कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूसरा वाला भी रोल हो चुका है। तो चलिए अब हम स्टफिंग इसमें भर लेते हैं। तो यहाँ पे हम gujiya वाली फ्रेम उठाएँगे और उसमें साइड साइड से आटा लगा देंगे और इसके बाद हमें यहाँ पे जो रोटियाँ बना करके रखी हुई थी बेल करके उसको लेना है। और यहाँ पे हम बीच में वन टीस्पून स्टफिंग रखेंगे और इसके साइड साइड से हम यहाँ पे पानी लगा लेंगे इसमें ताकि ये अच्छे से चिपक जाए।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे पानी लगा दिया है साइड साइड में और पानी लगाने से ये अच्छे से चिपक जाएगा, बिल्कुल भी खुलेंगे नहीं यहाँ पे। तो यहाँ पर मैंने पानी अच्छे से लगा दिया है। इसके बाद हम इसको अच्छे से दबा करके चिपका लेते हैं और साइड साइड के आटे को हम इसमें से हटा देंगे और दोबारा से हम इस आटे को रीयूज कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी gujiya में स्टफिंग भर करके तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें स्टफिंग भर चुका है, कितना सुंदर लग रहा है देखने में। तो यहाँ पर मैं आपको एक और बना करके दिखा देती हूँ। तो दोबारा से हम सेम उसी प्रोसेस से इसको भी स्टफिंग भर के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे हम फ्रेम पे एक रोटी रखेंगे और जो हमने रोल करके रखा हुआ है, इसके बाद हम यहाँ पे वन टीस्पून इसमें स्टफिंग रखेंगे और साइड साइड से पानी लगा देंगे ताकि ये अच्छे से चिपक जाए। इसके बाद हम इसको अच्छे से दबा करके सील कर लेंगे यहाँ पे और बचे हुए आटे को हम निकाल लेंगे इसमें से। आराम से निकालेंगे यहाँ पे ताकि अंदर वाला हिस्सा जो है खिंचाए नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये अच्छे से सेट हो चुका है, इसको हम खोल करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इसमें भी स्टफिंग भर करके अच्छे से रेडी हो चुका है। तो इसी तरीके से हम सारी gujiya बना करके तैयार कर लेंगे। अगर आपको फ्रेम के साथ नहीं बनाना है तो यहाँ पे मैंने बिना फ्रेम के बनाया हुआ है। gujiya में स्टफिंग भर करके तैयार किया है मैंने यहाँ पे। तो उसको हम कटोरी से कट कर लेंगे और इसमें बीच में स्टफिंग रखेंगे और इसके बाद हम इसको साइड साइड से चिपका देंगे। इसके बाद हम यहाँ पे इसके किनारे किनारे वाले हिस्से से इसको मोड़ मोड़ कर ट्विस्ट कर देंगे। यहाँ पे इसके लिए प्रैक्टिस चाहिए, यहाँ पे मेरे से सही से नहीं बन पाया है डिज़ाइन, लेकिन आप देख सकते हैं मैंने इसको जैसे तैसे करके अच्छे से बना दिया है। तो यहाँ पर आप बिना फ्रेम के भी इस तरीके से gujiya बनाना चाहते हैं तो बना करके तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने सारे gujiya में स्टफिंग भर करके रेडी कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे इसको फ्राई कर लेंगे। जब यहाँ पे gujiya सारी भर करके रेडी हो जाए, इसके बाद हमें यहाँ पे इस गुजिए को एक कपड़े से, गीले कपड़े से ढक देना है। तो अब हम चलते हैं फ्राई करने की प्रोसेस में। तो यहाँ पे हम गैस पे एक कढ़ाई चढ़ाएँगे और उसमें ऑयल डाल देंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा तेल जो है हल्का गर्म हो चुका है। तो इसके बाद हम यहाँ पे सारे gujiya को डाल लेंगे जितने इसमें आ सकती हैं।
तो यहाँ पर हम एक एक करके गुजिए को आराम से डालते जाएँगे और फ्लेम को मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं इसको फ्राई करना है। जब यहाँ पर gujiya जो है एक साइड से अच्छे से सिक जाए, इसके बाद हमें यहाँ पे इस गुजिए को दूसरी साइड पलट देना है ताकि दूसरी साइड भी अच्छे से gujiya सिक जाए। और यहाँ पे हमें फ्लेम को हाई बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे इसको बनाएँगे तो ये gujiya जो है क्रिस्पी कुरकुरी नहीं बनेंगे, ना ही खस्ता बनेंगे, बिल्कुल लूज बन जाएँगे। तो यहाँ पे हमें इस बात का ख़ास ध्यान रखना है, इसका फ्लेम जो है ज़्यादा तेज़ नहीं होना चाहिए। लो फ्लेम पे करके आप बना सकते हैं। मैंने यहाँ पे इसको लो फ्लेम पे ही बनाया है। और ये gujiya जो है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरी खस्ता बनी हुई है। आप इस गुजिए को 15 से 20 दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं। ये gujiya बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। अगर आप मेरे बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक को फॉलो करेंगे तो आपकी gujiya जो है बिल्कुल परफेक्ट बन करके रेडी होंगे और खाने में भी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगेंगे। तो यहाँ पर हमें गुजिए को उलट पुलट कर अच्छे से गोल्डन ब्राउन कलर का होने तक इसको फ्राई कर लेना है। बीच बीच में हम गुजिए को चलाते रहेंगे ताकि एक साइड से जले नहीं, दोनों साइड से इक्वल फ्राई हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी gujiya जो है अच्छे से फ्राई हो चुकी है और इसमें बढ़िया सा कलर भी आ गया है। तो यहाँ पे हमें इसको अब बाहर निकाल लेना है। और हाँ, अगर gujiya फ्राई करते समय तेल में फट जाते हैं तो उस गुजिए को आप तुरंत बाहर निकाल दें, वरना तेल जो है गंदे हो जाएँगे। तो यहाँ पर मैंने जिस तरीके से बनाया है, यहाँ पर मेरा एक भी gujiya फटा नहीं था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही टेस्टी gujiya बन करके रेडी हुई है। तो यहाँ पर हम बाकी सारे गुजिए को भी इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे तेल जो है ज़्यादा गर्म हो चुका था तो मैंने यहाँ पे गैस को ऑफ़ कर दिया है और gujiya इसमें डाल दिया है। इसके बाद मैंने यहाँ पे थोड़ी देर बाद इस गैस को चालू किया है ताकि हमारे गुजिए जो हैं अच्छे से फ्राई हो जाए। अगर आप हाई फ्लेम पर gujiya को फ्राई करते हैं तो उसमें बहुत सारे बबल्स आएँगे, तो इसलिए मैंने गैस को ऑफ़ कर दिया था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी gujiya जो है बन करके रेडी हो चुकी है। तो इसके बाद हम यहाँ पे तोड़ करके इसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने तोड़ कर दिखाया हुआ है, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरी बनी हुई है gujiya. तो इस रेसिपी को एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें। और चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आज की रेसिपी कैसी लगी आपको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी ही टेस्टी रेसिपी के साथ। और इस वीडियो को फ्रेंड के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।